IPL का जो फाइनल है वो अभी क्रिकेट के ग्राउंड पर होना है 28 मई को। मई के आखिरी में जाकर पता चलेगा आपको कि IPL का विजेता कौन है। लेकिन क्रिकेट के मैदान से इतर टेलीकॉम के बाजार में एक और लड़ाई छिड़ी है जिसके केंद्र में दरअसल IPL ही है। हुआ यह है कि जियो सिनेमा पर फ्री में IPL मैच दिखाए जाने के खिलाफ टेलीकॉम कंपनी भारती एयरटेल ने रेगुलेटर TRAI का दरवाजा खटखटाया है और डीटीएच और OTT पर एक सर्विस एक समान शुल्क की मांग की है। दर्शक OTT प्लेटफॉर्म जियो सिनेमा पर फ्री में IPL मैच देख रहे हैं, जबकि डीटीएच और केबल टीवी पर दर्शकों को शुल्क लगाना पड़ रहा है। और जियो को पर क्योंकि फ्री में IPL मिल रहा है तो लोग बड़ी संख्या में जियो पर इस IPL को देख रहे हैं। सर, ये पूरा मामला क्या है? पहले तो राइट्स बिके थे, राइट्स के जब राइट्स बिक गए थे सबने राइट्स खरीदे, सब दिखा रहे हैं।
ये अजीब सी गफलत हुई है बाजार में। आज जो IPL को एंजॉय करने वाले लोग लोग हैं, जो IPL देख रहे देख रहे हैं, उनके उनके लिए जानना ज़रूरी है कि बाजार में मैदान पर क्रिकेट की टीमों के बीच जो रसाकशी है, जो खींचतान चल रही है, उससे ज़्यादा बड़ी खींचतान टेलीकॉम बाजार में शुरू हो गई। भारत के टेलीकॉम बाजार में वैसे भी दो कंपनियां और उसमें एक कंपनियां आई कंपनी जियो सिनेमा या जियो IPL के साथ क्लियर कट फायदे में, एडवांटेज में दिखती हो। यह रहा है कि जियो सिनेमा के पास IPL मैचेस के डिजिटल राइट्स हैं और डिज्नी स्टार के पास ब्रॉडकास्टिंग राइट्स हैं, यानी इसका प्रसारण जो टीवी चैनलों के जरिए, डीटीएच के जरिए किया जाएगा, उसके राइट्स डिज्नी स्टार के पास हैं और जियो सिनेमा के पास डिजिटल राइट्स हैं। जियो सिनेमा ने अपने मोबाइल ग्राहकों के लिए, जिनके पास जियो ऐप है, उनके लिए ये पूरा मैच फ्री खोल दिया है, जो पहली बार हुआ है भारत में कि IPL के सारे प्रसारण फ्री देखे जा रहे हैं। जबकि डिज्नी स्टार के पर, पर TRAI के नियम लागू होते हैं और डिज्नी स्टार उन्नीस रुपये तो कम से कम अतिरिक्त लेगी ही, और अगर आपके पास डिज्नी स्टार के बाकी पैकेज हैं जो पूरा बुके है तो आपको अलग से पैसे देने होंगे, तब आपको, आपको IPL का मैच दिखाई देगा, देख सकते हैं। और इसके बाद पूरे बाजार की तस्वीर बदल गई। भारत में सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला, सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाले वाले खेलों में से एक क्रिकेट का प्रसारण मुफ्त जियो सिनेमा के ग्राहकों को मिल रहा है। एयरटेल ने, जो कि दूसरी बड़ी प्रतिस्पर्धी कंपनी है, जो स्पष्ट रूप से इसमें नुकसान में दिख रही है, क्योंकि जब से IPL शुरू हुआ है जो इंगेजमेंट है जियो सिनेमा के ऐप के ऊपर वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है, डाउनलोड ज़्यादा बढ़े हैं, लोगों ने IPL का कंज्यूम करना जियो सिनेमा से शुरू किया है। एयरटेल ने इस बात को लेकर TRAI में शिकायत की है और TRAI का में ये कहा है कि ये जो डिफरेंशियल रेगुलेशन है, जो अलग अलग तरीके का नियम है, एक ही जैसे इवेंट को, एक ही जैसे कंटेंट को प्रसारित करने के लिए, वो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स और ब्रॉडकास्ट कंपनियों के बीच मतभेद करता है, जो उनके ऐप्स के बीच में मतभेद करता है। और इसलिए एक ही जैसा नियम डीटीएच, केबल टीवी और मोबाइल एप्लीकेशन के लिए बनाया जाए। अभी तक सोचा नहीं गया था, क्योंकि TRAI मोबाइल एप्लीकेशंस के लिए अलग नियम बनाता है और डीटीएच केबल टीवी के लिए अलग नियम बनाता है, और इसलिए इस IPL के बाजार में जियो ने फिलहाल ग्राहक जुटाने में बाजी मार ली और एयरटेल को पीछे छोड़ दिया।
बाजी मार ली है। सर, ये गफलत इसी वजह से हुई क्योंकि ये राइट्स अलग अलग बेचे जा रहे थे।
दोनों तरह से राइट्स अलग अलग बेचे जा रहे थे, पर राइट्स बेचते समय शायद ये जो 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 रेगुलेशन का में फ़र्क है वो नहीं देखा गया। अब उसमें जियो सिनेमा का तर्क ये है कि रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के हिसाब से जो भी कंटेंट डिलीवरी के प्लेटफॉर्म और, और डिजिटल तौर पर दिखाने का के राइट्स उसको मिले हैं, तो इसलिए वो जो भी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करे वो अपने तरह से इस, इस मैच का सीधा ब्रॉडकास्ट कर सकती है। लेकिन आ, ये बात रेगुलेटर्स को समझना, शायद रेगुलेटर्स इस बात को को ध्यान रखना भूल गए कि इस कंटेंट तो सेम है और एक कंटेंट एक विंडो से फ्री मिल रहा है और दूसरे विंडो से पेड मिल रहा है, तो जो पेड कंटेंट दे रहा है उसे इसका नुकसान होगा। लेकिन फ़िलहाल अभी तो ये जो आ, भारत में जो क्रॉस मीडिया ओनरशिप है उनको लेकर जो लीगल फ्रेमवर्क है उसमें भी कई सारी उलझन है और ऐसी स्थिति में IPL के जो ब्रॉडकास्टिंग राइट्स हैं और IPL के जो डिजिटल राइट्स हैं वो खींचतान में फंस गए हैं।
सर, अब आपको लगता है क्योंकि अब ये शिकायत पहुंची है TRAI के पास, बीच में कोई बदलाव की संभावना है?
एक महीने मैच को टूर्नामेंट खत्म होने में रह गए हैं, फाइनल मैच में एक महीना बचा हुआ है। ऐसा नहीं लगता है कि तत्काल तुरंत भारत में टेलीकॉम रेगुलेटर इस पूरे मामले में कोई दखल करेगा, क्योंकि फ़िलहाल अभी मैच के बीच में ये सारी चीज़ें बदलने की कोई उम्मीद नहीं है। लेकिन हमें इंतज़ार है कि जो Bharti Airtel ने शिकायत की है उसके बद, के बदले जियो ने जो TRAI को अपना जवाब दिया है और बाकी ऑपरेटर्स ने जो जवाब दिया है, इस पर TRAI की प्रतिक्रिया क्या आती है।